Lagatar Khabrein में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन और
इब्ने सीना फाउंडेशन ने।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, O P T V global के साथ मैं हूँ वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं news हेडलाइंस। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से अहम उमूर पर मशावरत के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफ्द के हमरा लंदन पहुँच गए हैं। एविएशन ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफ्द के हमरा वफाकी वुज़रा अहसन इकबाल, मरियम औरंगज़ेब, ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा आसिफ और खुर्रम दस्तगीर भी लंदन पहुँचे हैं। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार का कहना है कि अगर हुकूमत अवाम पर बोझ डालेगी तो हर चीज़ की कीमत आसमान पर जाएगी। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसहाक डार ने कहा कि पी टी I की हुकूमत ने ये तासुर दिया कि सब्सिडीज़ फंड है जो कि नहीं थी, ये मजमूई तौर पर तीन सौ अरब का मसला है। शदीद गर्मी ने मुल्क भर को अपनी लपेट में ले रखा है, जिसके बायस कई इलाकों में आज भी हीट वेव का खदशा है। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची हीट वेव की लपेट में नहीं होगा, अलबत्ता तेरह और चौदह मई को गर्मी की शिद्दत ज़्यादा रहेगी, जिस दौरान दर्जा हरारत अड़तीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। कराची में गुज़िश्ता रात भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली के लोड शेडिंग का सिलसिला जारी रहा। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बायस बिजली की तलब में गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहा है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक ना देने की सूरत में सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर दिया। एक बयान में शेख रशीद ने कहा कि एक करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पैसों से मुल्क चल रहा है, अगर इनको वोट से रोका गया तो सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और इनको हक इनका दिलवा कर ही रहूंगा। ओमिक्रॉन का नया वेरिएंट कतर से pakistan में दाखिल हुआ। मामूली अलामात वाला मरीज अब सेहतियाब है, जबकि मरीज के खानदान के तमाम अफराद की टेस्ट रिपोर्ट मनफी आई है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की ज़ेर सदारत कौमी इदारा सेहत में इजलास हुआ, जिसमें सेक्रेटरी वज़ारत सेहत डी जी हेल्थ सफदर राना शरीक हुए। अमरीका ने साबिक वज़ीर आज़म imran khan के इल्ज़ामात एक बार फिर मुस्तरद कर दिए हैं। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने imran khan के इल्ज़ामात को प्रोपेगेंडा, गलत, नाकिस मालूमात और झूठ पर मबनी करार दे दिया है। मगरिबी किनारे में इसराइली फोर्सेस की फायरिंग से अल जजीरा की खातून सहाफ़ी जाँ बहक हो गई। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक अल जजीरा और फ़लस्तीन की वज़ारत सेहत ने शीरी अबुल किला की मौत की तस्दीक कर दी है। pakistan में अमरीकी डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। गुज़िश्ता रोज़ इंटरबैंक में एक सौ अट्ठासी रुपये छियासठ पैसे पर बंद हुआ था। ताहम आज भी कारोबार के आगाज़ से ही डॉलर की कीमत बढ़ने का सिलसिला जारी है। अरबपति मुखीर शख्सियत और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स कोरोना वायरस से मुतासिर हो गए। तफसीलात के मुताबिक बुध के रोज़ बिल गेट्स ने कहा है कि इनका कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आ गया है और इन्हें हल्की अलामत का सामना है। सीनियर अदाकार खालिद अनम ने स्टार ऑलराउंडर शाहिद आफरीदी पर हल्के फुल्के अंदाज में तनकीद की है। इंस्टा स्टोरी शेयर करते हुए खालिद अनम ने शाहिद आफरीदी की क्रिकेट की कारकर्दगी की मिसाल देते हुए इन पर तनकीद की है।
Pakistan की मुतअद्दिद वेबसाइट पर साइबर हमले हुए हैं। ताहम I T हुकाम के मुताबिक साइबर सिक्योरिटी के जामे निज़ाम की वजह से हमला नाकाम हो गया। pakistan की मुतअद्दिद वेबसाइट पर साइबर हमले हुए हैं। इस हवाले से वज़ारत I T हुकाम का कहना है कि सरकारी और प्राइवेट वेबसाइट पर हमला हुआ। पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने अपने नन्हे बेटे के साथ खूबसूरत तस्वीर शेयर की है। बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बेटे के साथ तस्वीर शेयर की, जिसमें दोनों को बॉक्सिंग का स्टाइल अपनाते हुए देखा जा सकता है। तैयारों और कश्तियों की पुरअसरार गुमशुदगी ने बरमूदा ट्रायंगल को एक मुअम्मा बना दिया है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन साइंसदानों ने एक तहकीक में इस बारे में नया इंकशाफ किया है। हैरानकुन बात यह है कि बरमूदा ट्रायंगल दुनिया के जिस खित्ते में वाक़ है, ये बहरी जहाज़ों की सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाले इलाकों में से एक समझा जाता है। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की, अब चलते हैं तफसीलात की जानिब।
KabaFusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over thirty years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Doctor Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst and Young's Entrepreneur of the Year Award, KabaFusion has twenty-eight state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in I V I G, S C I G, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment, and our clinicians are on call twenty-four hours a day. Please visit us at kaba fusion dot com for more information.
We have expanded our clinics from one small clinic to seven community clinics across the greater Houston and Port Arthur areas.
My name is Doctor Spencer Wood, and our goal is to provide high quality, uh, affordable care for the community.
Ibn Sina में प्राइमरी केयर डॉक्टर्स के अलावा बहुत सारे स्पेशलिस्ट भी अवेलेबल है, जैसे कि cardiology, dermatology, psychiatry, podiatry, neurology, nephrology और दीगर स्पेशलिस्ट मौजूद है जो आपकी सेहत की टेक केयर कर सकते हैं।
We are providing uh, services like preventive care, including exams and dental cleanings.
Counseling and psychotherapy. If medically medicine taken pro- properly can give a good life.
Ibn Sina की सर्विसेज जो मेडिकल सर्विसेज से शुरू हुई थी वो एक्सपेंड हुई medical, dental, diagnostic, specialty care and mental health services. हमने specially mental health services since last one year से एक्सपेंड की है।
शामिल करते हैं pakistan से कुछ अहम खबरें।
ज़राए के मुताबिक गैर मुल्की परवाज़ मुकामी वक्त सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट में लंदन के गेट वॉक एयरपोर्ट के साउथ टर्मिनल पर उतरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गैर मुल्की परवाज़ से गुज़िश्ता शब इस्लामाबाद से रवाना हुए थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और लीगी रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से आज मुलाकात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के ज़राए का कहना है कि नवाज शरीफ को बाज़ मामलात पर पार्टी रहनुमाओं मुशावरत करनी है और नून लीग बड़ा फैसला करने जा रही है। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने वीडियो लिंक पर इजलास की तजवीज़ मुस्तरद कर दी थी। मुलाकात में आइंदा इलेक्शन, पंजाब काबीना और पावर शेयरिंग से मुतालिक अहम फैसले किए जाने का इम्कान है। ज़राए का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर लाहे अमल से मुतालिक भी नवाज शरीफ और इसहाक डार से मुशावरत होगी। ये मजमूई तौर पर तीन सौ अरब का मसला है। अगर अवाम पर बोझ डालेंगे तो हर चीज़ की कीमत आसमान पर जाएगी। इस पर कल इत्तेहादी कायदीन से भी मुशावरत होगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी चंद बरस में महंगाई का तूफान बर्दाश्त कर चुके हैं, अब मजीद बर्दाश्त के काबिल नहीं, लिहाजा इत्तेहादियों से मिलकर फैसला करेंगे और कोशिश होगी कि अवाम पर कम से कम बोझ डाला जाए। उन्होंने तहरीक इंसाफ पर तनकीद करते हुए कहा कि वो इलेक्शन चोरी करके आए थे और आईनी तरीके से गए थे, वो ये हजम नहीं कर पा रहे। उनका कहना था कि इलेक्शन का फैसला इत्तेहादी जमातें मिलकर करेंगी, जबकि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अक्टूबर से पहले इलेक्शन करा ही नहीं सकते। दूसरा ऑप्शन अगस्त दो हज़ार तेईस है। लीगी रहनुमा ने कहा कि मखलूत हुकूमत की मीटिंग में नवाज शरीफ और मैं शरीक थे और ये जरूरी था कि शहबाज शरीफ यहाँ आकर मशवरा करें। इसहाक डार ने मजीद कहा कि सदर pakistan का अमल नहायत गैर मौजू है, pakistan में अनार्की फैलाने की कोशिश करना अच्छी बात नहीं। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिंध के बाज़ हिस्सों में दर्जा हरारत पचास डिग्री तक पहुंचने का खदशा है। सिबी में उनतालीस, जैकबाबाद, दादू, लाड़काना और सखर में पारा छियालीस से अड़तालीस, मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान और डेरा गाजी खान में पैंतालीस डिग्री तक पहुंचने का इम्कान है, जबकि मंगल को मुल्क में सबसे ज्यादा दर्जा हरारत जैकबाबाद में सैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने बलाई और वस्ती सिंध के अलावा पंजाब और बलूचिस्तान में गर्मी की शिद्दत मामूल से ज़ायद रहने की पेशनगोई की है, जिसके तहत बारह से पंद्रह मई के दौरान गर्मी की शिद्दत ज़ायद होगी। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत दी है। रात गए भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। किमारी भट्टा विलेज, लियाकताबाद, सीवन एरिया और अंगी चिश्ती नगर, खारादर, नयाबाद, खड्डा मार्केट में रात के औकात में शहरियों को बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ा। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बायस बिजली की तलब में गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहा है। मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर आर्जी तौर पर लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ाना पड़ सकता है। मुमकिन मुतासर सारिफीन को बजरिया एस एम एस के जरिए मुसलसल आगाह किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी भी मौजूदा हुकूमत के इस फैसले के खिलाफ एहतजाज करेंगे। वाज़ेह रहे कि वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने एक इजलास के दौरान कहा था कि हम गरीब मुल्क हैं, दुनिया भर में पोलिंग स्टेशन कायम करके वोटिंग नहीं करा सकते, सिफारत खानों में भी इतने बड़े पैमाने पर ओवरसीज वोटिंग मुमकिन नहीं है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की ज़ेर सदारत कौमी इदारा सेहत में इजलास हुआ। इजलास में सेक्रेटरी वज़ारत सेहत डी जी हेल्थ सफदर राना शरीक हुए, जबकि सूबाई सेहत और मुतालिका हुक्काम ने वीडियो लिंक पर इजलास में शिरकत की।
इजलास को ब्रीफिंग देते हुए बताया गया कि ओमिक्रॉन का नया वेरिएंट कतर से आए मुसाफिर में पाया गया था। ओमिक्रॉन की मामूली अलामत वाला मरीज अब सेहतियाब है और मरीज के खानदान के तमाम अफराद की टेस्ट रिपोर्ट मनफी आई है। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने बताया कि कोरोना सूरत हाल की कड़ी मॉनिटरिंग की जा रही है। मौजूदा सूरत हाल तशवीशनाक नहीं, गुज़िश्ता हफ्ते कोरोना से कोई मौत नहीं हुई। अब्दुल कादिर पटेल का कहना था कि कोरोना से निपटने के लिए भरपूर इकदाम यकीनी बना रहे हैं। वफाकी सूबाई मरबूत हिकमत अमली के तहत इकदाम उठा रहे हैं। टेस्टिंग, वैक्सीनेशन का अमल मजीद तेज करने की जरूरत है। नजर डालते हैं आलमी मंजरनामे पर। नेड प्राइस का कहना था कि pakistan से ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखते हैं, इन इल्ज़ामात को pakistan से ताल्लुकात की राह में हायल नहीं करने देंगे। एक सवाल के जवाब में तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का कहना था कि फौरी तौर पर पाकिस्तानी हुकाम से किसी शेड्यूल मुलाकात का इल्म नहीं। ताहम अमरीकी वज़ीर खारजा एंटनी ब्लिंकन ने पाकिस्तानी हम मनसब बिलावल भुट्टो जरदारी से गुज़िश्ता हफ्ते तफसीली बातचीत की थी। नेड प्राइस का कहना था कि अमरीकी और पाकिस्तानी वज़राए खारजा ने टेलीफोनिक गुफ्तगू में अफगानिस्तान, दहशतगर्दी, तिजारत, माहौलियात, तवानाई, सेहत और तालीम समेत कई शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल किया। एक नज़र कम्युनिटी न्यूज़ पर। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फोर्सेस की जानिब से खातून सहाफ़ी शीरी अबू अकला को फायरिंग करके कत्ल करने की वजूहात तो सामने नहीं आ सकी, ताहम सामने आने वाली वीडियोस के मुताबिक खातून सहाफ़ी के सर पर गोली मारी गई है। सेवनी फोर्सेस की फायरिंग से जाँ बहक शीरी अबू अकला अल जजीरा की अरबी सर्विस की मुमताज सहाफ़ी थी। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि शीरी अबू अकला की फोर्सेस की फायरिंग से मौत पर इसराइल की जानिब से किसी रद्द-अमल का इजहार नहीं किया गया। नजर डालते हैं तिजारती दुनिया की एक झलक पर। इंटरबैंक में डॉलर एक रुपये पचास पैसे इजाफे के बाद एक सौ नब्बे रुपये सोलह पैसे का हो गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर एक सौ इक्यानवे रुपये पचास पैसे से भी तजावुज़ कर गया है। दूसरी जानिब pakistan स्टॉक एक्सचेंज में भी कोरोना का मनफी रुझान जारी है और सौ इंडेक्स छह सौ से ज़ायद पॉइंट्स कम होकर बयालीस हजार नौ सौ एक पर ट्रेड कर रहा है। शामिल करते हैं सेहत से मुतालिक कुछ अहम खबरें। अपने ट्विटर अकाउंट पर उन्होंने लिखा कि मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया है, मुझे हल्की अलामत है और मैं करंटीना रहकर माहिरीन के मशवरे पर अमल कर रहा हूँ। याद है कि गेट्स के आलमी सेहत की खैराती तंजीम Bill and Melinda Gates Foundation ने जनवरी में वबाओं से लड़ने वाले एक प्रोग्राम को कोरोना वायरस के खिलाफ एक सौ पचास मिलियन डॉलर देने का वादा किया है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा है, मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे वैक्सीन लग चुकी है, बूस्टर डोज भी ले ली है और मुझे टेस्टिंग और बेहतरीन तिब्बी देखभाल तक की रसाई भी हासिल है। बिल गेट्स ने मजीद लिखा कि हम शराकतदारों के साथ मिलकर काम जारी रखेंगे और इस बात को यकीनी बनाएंगे कि हर मुमकिन कोशिश करें कि हम में से किसी को दोबारा वबाई मर्ज का सामना न करना पड़े। शामिल करते हैं शोबिज़ और एंटरटेनमेंट की दुनिया का अहवाल।
उन्होंने लिखा कि शाहिद आफरीदी के खिलाफ अपनी जगह, लेकिन शाहिद आफरीदी एक हीरो है। एक वक्त जब pakistan के अट्ठाईस रन पर चार आउट होते थे, फिर आफरीदी बैटिंग पर आता था और pakistan के अट्ठाईस रन पर पांच आउट हो जाते थे। ख्याल रहे कि शाहिद आफरीदी की जानिब से हाल ही में वज़ीर आज़म pakistan शहबाज शरीफ की तारीफ, जबकि साबिक वज़ीर आज़म imran khan की पॉलिसियों पर इनको तनकीद का निशाना बनाया गया था। शाहिद आफरीदी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने के बाद इन्हें मुबारकबाद भी दी थी। दूसरी जानिब शाहिद आफरीदी ने यूट्यूब पर एक वीडियो पैगाम जारी करते हुए खुद पर होने वाली तनकीद का जवाब देते हुए कहा था, imran khan की पॉलिसी से इख्तिलाफ रखने का हक मुझे हासिल है। बतौर कप्तान उन्होंने हमेशा imran khan की तारीफ की, लेकिन बतौर वज़ीर आज़म इनकी पॉलिसी से इख्तिलाफ करना इनका हक है। साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में क्या नया हो रहा है, आइए देखते हैं। ज़राए के मुताबिक फायरवॉल के जरिए साइबर अटैक को रोकने की कोशिश की गई है, जबकि वज़ारत I T ने तमाम मुतालिका इदारों से तफसीलात तलब कर ली हैं। इसके अलावा सेक्रेटरी I T ने साइबर हमलों से मुतालिक कल इजलास भी तलब कर लिया है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर I T Aminul हक का कहना है कि साइबर हमला आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे किया गया। एन टी सी की सर्विसेज पर मुख्तलिफ महकमों की वेबसाइट हैं, ताहम वज़ारत I T और एन टी सी की सिस्टम पर साइबर हमले की कोशिश नाकाम बना दी है और साइबर सिक्योरिटी के जामे निज़ाम की वजह से हमला नाकाम हो गया। अमीनुल हक का मजीद कहना था कि साइबर हमला डेटा सेंटर पर नहीं था, बल्कि नेटवर्किंग साइट पर हुआ। इस हमले की वजह से कुछ महकमों की वेबसाइट अज़ खुद मुअत्तल हुई, ताहम तमाम वेबसाइट को तीन घंटे की मुख्तसर तरीन वक्त में फ़आल कर दिया गया है। वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमीनुल हक ने गुज़िश्ता साल ही खबरदार कर दिया था कि पाकिस्तानी इदारे, बैंक्स और अहम कंपनियां साइबर हमलों आवरों के निशाने पर हैं। नेशनल बैंक समेत कई इदारों को फरवरी में साइबर सिक्योरिटी से मुतालिक खत लिखा, लेकिन हमारी तजावीज़ पर अमल नहीं किया गया। शामिल करते हैं खेलों के मैदान से कुछ अहम खबरें। उन्होंने लिखा कि मेरा बेटा बॉक्सिंग की महारत के साथ पैदा हुआ है। मोहम्मद वसीम की जानिब से शेयर की गई तस्वीर को अब तक हजारों सार्फिन देख चुके हैं और इनके नन्हे बेटे को दुआएं भी दे रहे हैं। इससे कबल बॉक्सर मोहम्मद वसीम का कहना है कि अभी दो प्रोफेशनल फाइट्स के लिए तैयारी कर रहा हूँ। इमेचर्स में नुमाइंदगी के लिए प्रोफेशनल से मुअत्तल होना पड़ता है। उनका कहना था कि तीन माह के लिए मुअत्तल होऊंगा और फिर pakistan की नुमाइंदगी करूंगा। मेरी pakistan की नुमाइंदगी के लिए बातचीत हो चुकी है। मोहम्मद वसीम ने अज़म जाहिर किया था कि मैं पेरिस ओलंपिक्स में pakistan को जरूर मेडल जितवाऊंगा। इमर्जेंस बॉक्सर की ट्रेनिंग के लिए एक सेटअप लगा रहा हूँ। शामिल करते हैं दुनिया भर से कुछ दिलचस्प और मुनफरिद खबरें। ये बहरी जहाज़ों के सबसे ज्यादा ट्रैफिक वाले इलाकों में से एक समझा जाता है, जहां से अमेरिका, यूरोप और जज़ायर ग़र्बुल हिंद आने वाले सैकड़ों जहाज रोजाना गिरते हैं। इसके बावजूद इस खित्ते से ऐसा खौफ आवाम के दिलों में बैठा हुआ है कि इसके पीछे कोई ना कोई कहानी छुपी जरूर नजर आती है। कुछ रिवायतों के मुताबिक यहाँ जिनों भूतों से मुतालिक वाकयात पेश आते रहते हैं, जबकि बाज़ लोगों का कहना है कि यहाँ खलाई मखलूक भी देखी गई है। बहरहाल बरमूदा ट्रायंगल बहर ओकियानूस का एक मखसूस हिस्सा है, जिसका एक कोना बरमूदा, दूसरा पोर्टोरिको और तीसरा मियामी से मुतासिल है और इन तीनों कोनों के दरमियानी हिस्से को बरमूदा तिकोन या मुसल्लस कहा जा सकता है। बरमूदा ट्रायंगल समंदर के अंदर एक ऐसा पुरअसरार इलाका है जहां अब तक बहुत से तैयारे, कश्तियां और जहाज गायब हो चुके हैं और इनका आज तक कोई सुराग नहीं मिल सका।
इस मामले पर कई कयास आराइयाँ की जाती हैं, लेकिन आज तक कोई भी वाज़ेह तौर पर बरमूदा ट्रायंगल का मामला हल ना हो सका। ताहम अब ऑस्ट्रेलिया के साइंसदान इसे हल करने के दावा कर रहे हैं। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया के सिडनी यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले कारिल ने माजी के नजरियात के बरक्स ये नजरिया पेश किया है कि बरमूदा ट्रायंगल में तैयारों और कश्तियों की पुरअसरार गुमशुदगी के पीछे माफूक फितरात वजूहात नहीं है। कारिल का ख्याल है कि ये वाकयात मुमकिन तौर पर खराब मौसम और इंसानी गलती का नतीजा थे, जबकि उन्होंने इन मकबूल नजरियात को भी रद्द किया है जिनमें कहा जाता है कि इनकी गुमशुदगियों का ताल्लुक माफूक फितरियात से असबाब से है। इसी हवाले से उन्होंने दो हज़ार सत्रह में भी अपनी राय का इजहार किया था और कहा था कि ये इलाका खित्ता के करीब है, इसलिए यहाँ बहुत ट्रैफिक है। जबकि लॉयड्स ऑफ लंदन और अमरीकी कोस्ट गार्ड के मुताबिक बरमूदा ट्रायंगल में गुमशुदगियों की तादाद फीसद की बुनियाद पर दुनिया में कहीं गुमशुदा होने की तादाद के बराबर है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए O P T V global. मजीद तफसीलात के लिए विजिट कीजिए W W dot O P T V global dot com. साथ ही साथ हमारे यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना हरगिज़ ना भूलिएगा।
Equal justice under law. We haven't yet lived up to that promise marginalized communities across our nation. I'm Faisal Gill. I saw how the color of your skin, so I went to law school because I wanted to fight to make the law work for all, because I wanted to give back, because Black lives matter, because we need to incarcerate less and educate more. Deserves justice.